हेलो फ्रेंड्स परिवर्तन कोचिंग पच्मडी के यूट्यूब चैनल परिवर्तन दाचेंज में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज हम यहाँ पर सेंटरल कवर्मेंट जॉब्स के एक बहुत ही इंपर्टन एक्जाम स्सी छेसल की चर्चा करने वाले हैं तो सबसे पहले हम देखें कि Central Government job हमें किन exams के थुरू मिलती है तो इसमें सबसे वैसे तो हमें Central Government job कई तरीके हैं कई exams होते हैं जिनके थुरू हमें Central Government job मिल सकती है लेकिन जो सबसे famous exam है जो staff selection commission करवाता है वो चार exam है हमारे SSC MTS SSC CHSL SSC stenographer और SSC CGL हम बात करें SSC MTS की जिसे SSC 10th level का exam भी बोला जाता है इसमें सारी group D की post होती है यदि हम बात करें SSC CHSL की SSC 10 plus 2 level का exam भी बोला जाता है और इसमें सारी group C की post सारी तो नहीं कुछ group C की post होती है जैसे LDC है data entry operator है postal assistant sorting assistant है data entry operator grade A है ठीक है और SSC stenographer SSC stenographer में stenographer group C और group D दो तरीके के stenographer होते हैं और SSC CGL यह सबसे important सबसे प्रथिस्टित exam है जो SSC conduct कराती है SSC combined graduate level का हम बात करें SSC CHSL की तो हमें SSC CHSL की क्यों नहीं जाना चाहिए या बाकी के exam में क्या drawback है यदि मैं बात करूं SSC MTS की तो SSC MTS में क्या है हमें सारे group D के post मिलने वाले हैं multitasking staff का इसमें post मिलती हैं और यह आगर आप मालो यह सोच कर SSC MTS के नोकरी को join कर लेते हैं मालो आप किसी भी department में चले गए और वहां जाकर पता चला कि आपके कलीग अच्छे नहीं आपका department अच्छा नहीं और आप यह सोच रहे हैं कि मैं क्योंकि आदमी अपने दुख से कम दूसरे के सुख से ज़्यादा परिसान होता है तो आपको तो मतलब चांसिस बहुत कम हैं कि आपको आगे के ताइम मिल पाएगा या आपके सीनियर्स आपको के लिए टाइम दे पाएंगे तो आप अगर एक बार में सब्सक्राइब मिल जाएगा आप पढ़ाई करा सकते हैं कर सकते हैं और जैसा मुझे पता है कि मैं खुद एक सेंट्रल कवर्नमेंट एंप्लॉई हूँ जो ग्रुप टी ग्रुप डी की पोस्ट है से सी एम टीएस की जो पोस्ट है उसमें हमारे केरियर ग्रोध के हिसाब से भी उतना कुछ III तैम भी लें यहांड करती है उस समय की yoo पर कि आपको पड़ने के लिए समय मिल पाएगा और आप स्पेनो ग्राफर की तयारी करणा चाहते हैं तो आपको इस टेनों आनी चाहिए इस टेनों सीखना भी एक लेंग्विज सीखने के बराबर है और कम से कम छे से साथ मैंने आपको लगातार इसमें स्किल में ध्यान देना पड़ेगा आपको टाइपिंग सीखनी पड़ेगी फिर उसके बाद उसको मेंटेन भी रखना पड़ेगा ऐसा नहीं आपने एक बार सीख लिया हो गया आपको प्रेक्टिस करते रहना पड़ेगा तो इसके लिए आपको एक स्पेसल इसके लाना चाहिए और हमारा सीजील जो है वह इतना कटेंड टास्क क्यों माना जाता है इसका सबसे बड़ा रीजन यह है अ एक बंदा मिला था वो बंदा खुद अभी के एकजाम दे रहा है ठीक है तो इतना ज्यादा है कि जो इसका क्या है जैसे वेब सीरीज वेब सीरीज आई थी कोटा फेक्टरी उसमें बोला था ना जीतू भी याने की कोटा आदमी तो कोटा आ जाता लेकिन कोटा उसके के लिए कोसिस करता रहता ओर एक्जाम देल रहता तो इसमें क्या है कॉंपटीशन बढ़ गया जैसे उसमें के लिए बोला था ऐसी की competition जितने भी competitive exam है उनका IIT है CGL, तो उसमें क्या हो रहा है कि बंदे CGL छोड़ ही नहीं रहे हैं, continuously CGL के लिए preparation करते जा रहे हैं, और 2017 का selected candidate सोचो auditor है, अच्छी खासी नोकरी कर रहा है, उसके बाद भी वो exam दे रहा है, तो ऐसे और भी बहुत से candidate थे, मुझे वहाँ 2018 के selected candidate मिल 2019 जिसका court case चल रहा है, वहाँ पर 600-600 नंबर वाले बंदे भी SSE CGL 2020 Tier 2 देने के लिए आये थे, मैं खुद भी कई बार SSE CGL qualify गर चुगा हूँ, और अभी भी SSE CGL के exam देता रहता हूँ, तो इसका drawback यही है कि competition बहुत जादा है, आप selected candidates के बीच में आपको fight करना है, और ज selected candidates के बीच में fight करना है, जैसा नहीं है कि impossible है, possible है, लेकिन competition बहुत जादा है, ठीक है, अब हम बात करते हैं SSE CGL की, तो SSE CGL में आप ज़िए SSE CGL की preparation करते हैं, combined higher secondary school level examination की तयारी करते हैं, तो सबसे बड़ा benefit इसका यह है कि आपको SSE CGL के selected candidate जो है वो इसमें appear नहीं होते है ठीक है, और दूसरा यह है कि जैसे मानलो कोई clerk है, या data entry operator है, state government में data entry operator है, या central government में भी है, तो वो यह exam नहीं देता है, क्यों क्योंकि वो अपने career growth के लिए CHSL तो भाई select हो चुका है, तो अब वो CGL के लिए focus करेगा, तो CGL के exam ही देता है, जैसे मैं भी 2014 के बाद से मैं स selected है, या कहीं भी selected है, या MTSB बंदा हो जाता है, तो यह सोचता है कि मैं CGL ही crack करूँ, अब अगर हम कहीं अपने comfort zone से निकल रहे हैं, तो हम किसी अच्छे job में ही जाएं, तो CHSL में ये एक फायदा है कि आपको जो selected candidate है, well prepared candidate है, उनसे fight नहीं करना है, आपको new fresher candidate से fight करना है हलाकि इसमें भी आपको काफी पुराने पुराने candidate मिल जाएंगे, लेकिन as compared to CGL, CHSL में कम competition है, अगर हम बात करें SSE CHSL में मिलने वाली post की, तो SSE CHSL में हमें group C की post मिलती है, level 2 से level 5 तक की post इसमें है, level 2 पे हमारा LDC और junior secretariat assistant आता है, level 4 पे हमारे data entry operator, postal assistant, sorting assistant आते हैं, और level 5 data entry operator का ही एक पद होता है, जो level 5 पे आता है, ठीक है, तो अच्छी खासी salary मिलती है, reputated job है, time मिल जाता है, dex job है, जो अतना ज्यादा आपको headache रहेगा नहीं, easily इस job को कर सकते हैं, और आपकी reputation भी अच्छी ठीक ठाक, आपकी society में अच्छी खासी value आपको मिलती है, तो CHSL के through आप अच्छी खासी reported job भी ले सकते हैं, बहुत अच्छे अच्छे इसमें departments भी है, ministry of defense है, ministry of telecommunication है, आप CGDA department में जा सकते है, ministry of railway है, बहुत सारे इसे जो central government की जितनी भी अच्छे-ची CBI है, IB है, income tax है, सारे department में जितने भी अच्छे-च्छे department है, सभी की group सी post जो है, जो data entry operator, LDC, इनकी सारी post जो है, वो SSC CHSL के थुरू भराती है, आप अच्छे से अच्छी city में रह सकते हैं, और आप चाहें तो आपने अगर आपको home sickness है, hometown में या अपने home state में भी आप अपना transfer करा सकते हैं, तो इस vacancy के ये सब हमारे benefit हैं, तो अभी हम बात करते हैं, कि जो SSC CH CHSL का notification आया है 2021 का, हम एक बार उसको थोड़ा सा detail में देख लेते हैं, जो combined higher secondary school level examination है 2021, इसका notification आ चुका है, form भराना सुरू हो चुके हैं, और form भराना सुरू हुए हमारे 1 February 2022 से, और इसकी जो last date है, वो 7 March 2022, रात में 11 वजे तक आप इसके form भर सकते हैं, ठीक है, अगर आप online payment करना चाहते हैं, तो आप 8 तारिक तक कर सकते हैं, offline payment करना चाहते हैं, तो 9 तारिक तक कर सकते हैं, अगर आप चालान के थुरू अगर payment करना चाहते हैं, तो आप 10 तारिक तक आप चालान के थुरू payment कर सकते हैं, इसके बाद जैसे अभी इस बार CGL में correction के लिए time दिया था वो मई 2022 में होगा अभी SSC ने अपना सब कुछ बिल्कुल टाइम कर दिया है जो एक्जाम की डेट केलेंडर में दे हुई है प्रॉपर उसी में केलेंडर को फॉलो करते हुए एक्जाम कंडक्ट हो रहे हैं हैं अगर हम बात करें इसमें जो जॉब्स हैं उनका पेज स्केल क्या है जैसे मैंने बताया अभी कि लोडिजन टिशन गुर्ड जूणिर सेक्रेटी असिस्टेंट यह क्या है पेलेवल टू की पोस्ट है उनने सजार नोसो से त्रेसाट हजार दोसो का जो पेलेवल होता है उ इसमें अभी फिलाल में अगर आप किसी X category के city में भी है एक्स केटेगरी मतलब cities का division है आप जैसे आप कभी Central Government में थोड़ा देखेंगे तो आपको पता चलेगा जो salary है वो आपकी city पर depend करती है अगर category wise उसको बांटा गया है X category, Y category, Z category अगर आप X category city में भी है तो आपको minimum 25,000 in hand salary मिल जाती है अगर आप Y category में है तो 33 तो 35 और अगर आप Z category की city में रह रहे हैं तो आपको approximately 40,000 in hand salary आपको normally मिल जाएगी यदि हम बात करें कि बात करें हम postal assistant और sorting assistant की तो इसमें postal assistant और sorting assistant जो है वो आपको ministry of telecommunication मिलता है आपको इसमें और इसका जो pay level है वो pay level 4 है आपका minimum basic पे 25,500 रुपे रहेगा 25,500 रुपीज रहेगा और इसमें भी enhanced salary आपको लगभग 35 से 40,000 रुपे आपको enhanced salary easily मिल जाएगी और यदि हम बात करें data entry operator वो दो category में divided है एक तो है level 4 वाले data entry operator और एक है level 5 वाले data entry operator है तो यह जो level 5 वाला data entry operator है अगर आपको यह post मिल जाती है आप अच्छा exam की तयारी करते हो level 5 ले ले लेते है तो यह जो level 2 वाला जो बंदा है जो level 2 पे vacant हुआ है यह 20 साल बाद यहाँ पर पहुचेगा level 5 पे ठीक है प्रमोशन लेगा या प्रमोशनल पोस्ट है वैसे तो LDC और junior secretary assistant भी प्रमोशनल पोस्ट है फस्ट प्रमोशन लेगा तो level 5 पे आएगा तो दो प्रमोशन लगेंगे उसको level 5 पे आने पे यदि आप अच्छे से मेहनत कर लेते हैं और डारेक data ले ले लेते तो आपकी अच्छी खासी केरियर ग्रोथ हो जाएगी फिर इसके बाद अगा प्रमोशन लेते तो आप गुरूप बी की पोस्ट पे इसली रेटायर होंगे ठीक है नेक्स्ट हम बात करें तो डाटर इंट्री ऑपरेर ग्रेड ए की यह सी एंड एजी करने का अब बात करते हैं हम एज लिमिट की तो एज लिमिट जो है इस विकेंसी के लिए एज लिमिट 18 से 27 है ठीक है एक जनवरी 2022 को आपकी उम्र 18 से कम नहीं होना चाहिए और 27 से जादा नहीं होना चाहिए और जो हमारे केटेगरी वाले बंदे हैं उनको SCST को 5 साल की चूट दी है और भी है एज रेलेक्शन सेंट्रल गवर्मेंट एंप्लॉइस के लिए विडो के लिए और भी बहुत सारे एज रेलेक्सेशन एक सर्विसमें के लिए वह आप डिटेल नोटिफिकेशन देख लेना आपको पता चला है मैं आपको जनरल आइडिया दे रहा ह घुंछ मार्चु मैं अब हम बात करें एसेसेशने एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के आपको सात मार्च दो हजार बाएस तक। आपको 12th pass होना चाहिए 12th standard आपका pass होना चाहिए और यदि हम data entry operator grade A की बात करें जो C and AG department में मैंने बताया था data entry operator उसके लिए आपका 12th जो है वो science स्ट्रीम से होना चाहिए और mathematics आपका एक compulsory subject होना चाहिए जो math science वाले बंदे हैं जिनने 12th से math science किया तो वो इस post के लिए eligible हो होते हैं तो इसका cutoff अलग से निकलता है वह हम आगे discuss करेंगे ठीक है नेक्स्ट है टायर वन टायर वन का जो इसका exam होता है वह केसा होता हम देख लेते हैं तो सबसे पहले इसमें चार सेक्शन होते हैं इंग्लिस जनल इंटेलिजेंस quantitative aptitude और जनल अवेरनेस चार सेक्शन ह माते हैं और चारों सेक्शन में मार्क्स होते हैं 50-50-50 मतलब आपके 100 कोश्चन का 200 कोश्चन का 200 मार्क्स का पेपर होता है जो आपको साथ मिनिट में करना होता अगर आप प्रेक्टेस कर लें तो बहुत इसली हो जाता है क्योंकि आपको इंग्लिस केवल पढ़के सॉल्व करना केवल सॉल्व करने के लिए आपके पास बसता है मैट्स और रीजनिंग ना तो रीजनिंग भी इसकी बहुत ज्यादा टफ नहीं होती है एससी की आपको थोड़ी बहुत प्रेक्टिस कर लो आप तो इसली बन जाती है मेन मुद्दा केवल इसमें कॉन्टेटिव एप अच्छा खासा रोल प्ले करता है और जो अभी हम देख रहे हैं मैं अभी टियर टू में जो इंग्लिस का पेपर देकर आया हूं बहुत जादा टफ नहीं आता है आपकी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अच्छी होने चाहिए आपकी ग्रेस्पिंग पावर कैसी है आप आपकी अच्छी तो आप इंग्लिस में इसली स्कोर कर सकते हैं और आई बात जर्नल अवेरनेस की तो जर्नल अवेरनेस किसमत का खेले आप कितने भी पढ़ लें हो सकता है कि आपका पढ़ा हुआ ना है लेकिन पता चला आपने कुछ थोड़ा बहुत ही पढ़के गया उस के अगर हम कट आफ की बात करें तो 2000 CHSL 2018 CHSL 2018 की बात करें तो जर्नल का कट आफ गया था 135.6 OBC का कट आफ गया था 133.74 SC का कट आफ गया था 1100.09 ST का कट आफ गया था 99.09 तो यह हमारे चार केटिगरी है मेन जिनका कट आफ यहां पर हमें ध्यान देना तो 2018 में यह आउट ऑफ 200 है यह आउट ऑफ 200 है और यह नॉर्मलाइजड मार्क्स है रॉय स्कोर नहीं है यह नॉर्मलाइज इस्कोर का मतलब है कि अगर आपने यहां पर 125 126 स्कोर किया होगा तो आटोमेटिक आपका स्कोर नॉर्मलाइज होके इतना हो गया होगा हना तो 125 126 130 स्कोर करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है आप इजली कर सकते हैं अगर आपका प्रेशन अच्छा आपने डेडिकेशन से प्रेपरेशन की है तो बाकी केटेगरी में भी कट आफ कोई बहुत ज़्यादा खास है नहीं है यह हमारा जनरल का कट आफ ही थोड़ा ठीक रहता है अगर हम बात करें 2017 के कट आफ की तो 2017 में देखिए कट आफ कितना था 143 जबकी 2018 में हमने कितना देखा 135 तो कट आफ थोड़ा सा 2017 में जादा था अब इसमें कट-आफ ड हो सकता है 2017 में कम रही हो इसलिए कट थोड़ा सा बढ़ गया तो चार से पांच नंबर का फर्क पड़ता है बस अब यह 143 भी यह नॉर्मलाइज्ड स्कोर है आपने यहां पर 135 अगर अपना रॉय स्कोर रएंगा तो क्वालिफाई हो गया तो इसे बड़े बड़े हाई कट ऑफ देखे घबरानी की जरुवशत नहीं है यह सारे नॉर्मलाइज्ड में अग्जाम होते होते हैं और नॉर्मलाइजेशन के बाद नंबर जो है वो बढ़ जाते हैं ठीक है तो अगर हम की बात करें 2017 की तो 139 की बात करें 122.5 एस्ट की बात करें तो 112 ठीक है चलिए नेक्स हम देखते है 2016 की अब देखिए 2016 में आटोमेटिक कट आफ कितना था 127.5 OVC का 120 SC का 118 अब हो सकता है 2016 में नंबर ओब वेकेंसी जादा रही हो और नॉर्मलाइजेशन उतना जादा ना हुआ हो पेपर लेवल लगबग एक जेसा रहा हो और क्योंकि यही 2016 से जो है वह एक्जाम हमारे ऑनलाइन होना सुरू हुए है 2016 से ऑनलाइन एक्जाम हो रहा है नॉर्मलाइजेशन जो है वह 2016 से चालू हुआ है तो इसलिए मैंने 2016 तक के यह चाल होते हैं लेकिन अभी तक अभी तक जितने भी एक्जाम हो है सभी में application आई है और nellaट़ आए है और जो एक अए एक ऐसे रहता है ऐसे आपको लिखना पड़ता है 250 सब्दो में और लेटर होता है लेटर लिखना पड़ता है आपको तो यह 50-50 मार्वस क्यों होते शेंट कोई हैं 50 यह से 50 marks का application application और लेटर और में दिया रहता है अच्छी तो आप 70 प्लस भी स्कोर कर सकते हैं ठीक है नेक्स्ट हम बात करते हैं यह 2018 का 2018 का final cut-off है कि final cut-off जाता कितना मतलब हमारे tier 1 और tier 2 मिलाकर final cut-off जाता कितना है तो ldc और ldc junior security assistant और postal assistant की बात करें तो 190.33 है इसमें हमारा cut-off जो है और अगर हम data entry operator की बात करें तो 223.60 है और यदि हम SC की बात करें तो 143.93 ST की बात करें तो 133.80 OBC की बात करें तो 167.07 यह आउट of 300 marks हैं आपको 300 में से 190 नंबर 143 नंबर 136 नंबर आपको score करना है और आप इस अच्छी खासी जॉब होगी तो इतना ज्यादा टफ नहीं है 300 में 190 नंबर लाना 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 लगभग 66 परसेंट अगर आप स्कोर कर लेते हैं तो आप एजली एक गौर्मेंट जॉब अच्छी खासी गौर्मेंट जॉब आप यहां पर ले सकते हैं तो यह था एससी चेसल का complete detail आई होप कि आप लोगों को पता चल गया हो कि हमें इस एक्जाम की तैयारी क्यों करनी चाहिए और इस एक्जाम में बाकी एक्जाम के comparison में क्या advantage है I hope कि आपको यह वीडियो सब अच्छा लगा होगा thank you